हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi chess videos में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बॉबी फिशर की एक लाजवाब अटैकिंग गेम देखेंगे जो कि उन्होंने Polish international master Jacek B Bednarski के सामने 1966 में खेली थी, जिसमें बॉबी फिशर के वाइट पीसेस थे और उन्होंने गेम की शुरुआत ई फोर से की and now C five Sicilian defence, knight to F three, D six, D four open Sicilian, C takes on D four, knight takes on D four, knight to F six, knight to C three and now A six Sicilian defence का फेमस वेरिएशन नाइड्रोफ वेरिएशन, जहाँ पे बॉबी फिशर ने अपनी favourite move bishop to C four खेली and after E six just bishop to B three anticipating B five and now knight B to D seven, F four and now knight to C five. So black ने दोस्तों बॉबी फिशर के सेंटर पे अटैक किया है। सो उनका आइडिया यहाँ पे है नाइट कैप्चर्स ऑन ई फोर का। सो अब इस पोजीशन में वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए कि वाइट को क्या खेलना चाहिए। ऑल्दो ये थियोरेटिकल मूव है बट आपको पता होनी चाहिए। दोस्तों यहाँ पे वाइट खेलता है एफ फाइव और अब ब्लैक के लिए तीन अच्छे ऑप्शन हैं, bishop to E seven, knight captures on B three या फिर जो है ई फाइव। बट इस पर्टिकुलर गेम में अब ब्लैक ने यहाँ पे knight F captures on E four खेला, जो कि गेम की गलती है। तो आप ये कह सकते हो कि ओपनिंग में ही जो है यहाँ पे ब्लैक ने प्रॉपर नहीं खेला और बॉबी फिशर को जो है अच्छा खासा इनिशिएटिव मिल गया। सो अगेन वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए कि आप यहाँ पे क्या खेलोगे। रेडी? यहाँ पे दोस्तों pawn captures on E six. So black का आइडिया था कि वो क्वीन एच फोर खेलेगा एंड वाइट के किंग को जो है परेशान करेगा, क्योंकि जी थ्री के बाद knight captures on G three जो है पॉसिबल है। जबकि यहाँ पे कंप्यूटर सजेस्ट कर रहा है कि अगर आपको कुछ भी फाइट करनी है तो आपको जो है knight captures on C three खेलना चाहिए, जिस केस में बॉबी फिशर खेल सकते हैं pawn captures on F seven check and after king D eight अब वो जो है pawn captures on H four के लिए जा सकते हैं। और जब knight captures on D one आता है तब यहाँ पे वो जो है intermediate move bishop to G five check दे सकते हैं। और यहाँ पे आप कुछ भी खेलो, simply rook captures on D one next move आएगी और पोजीशन जो है वो वाइट के लिए बेटर है। बट ये जो गेम में खेला गया उससे थोड़ा अच्छा था। गेम में क्या हुआ कि नाइट कैप्चर्स जी थ्री और ये गेम की जो है सबसे बड़ी मिस्टेक है। इसके बाद कभी भी ब्लैक को कोई चांस ही नहीं मिला। सो वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए दोस्तों यहाँ पे बॉबी फिशर ने क्या खेला होगा। रेडी? यहाँ पे बॉबी फिशर ने खेला knight to F three. So principal attacker जो है क्वीन एच फोर पे, जो कि डिस्कवर चेक की थ्रेट दे रहा है, उसी को जो है अटैक किया है। सो क्वीन मूव करना force and after queen to H five अब पहले जो है pawn captures on F seven check and after king to D eight अब रुक टू जी वन। ऑफकोर्स हम जो है वहाँ पे किंग डी एट के बाद नाइट को तो कैप्चर नहीं कर सकते, otherwise simply queen captures on H one, बाद में क्वीन भी एक्सचेंज अब ब्लैक कर लेगा और ब्लैक को कोई दिक्कत नहीं होगी, उसके पास जो है एक्सचेंज होगा। So rook to G one And now knight to F five. जबकि दोस्तों उसी पोजीशन में रुक जी वन के बाद से आप ट्राई करते हो like knight to E four की, बट then game को जिस तरह से कंटिन्यू हो सकती है, knight captures E four, knight captures E four and after bishop to D five. यहाँ पे आप देखिए कि ब्लैक के लिए जो है वो पीस निकालना काफ़ी मुश्किल है। हमारी पहली तो थ्रेट है, हम जो है नाइट को कैप्चर करना चाहते हैं। से आप जो है नाइट को एफ सिक्स पे मूव करते हो, then bishop to G five and after से एच सिक्स आपको ऐसा कुछ ट्राई करते हो, then bishop captures, pawn captures and queen to D four. और यहाँ पे दोस्तों काफ़ी वेरिएशन पॉसिबल हो गए, माइट भी हमने जो बिशप जी फाइव खेला वहाँ पे बिशप ई सेवन भी पॉसिबल होगा, but all in all white को यहाँ पे अच्छा खासा अटैकिंग चांस है, क्योंकि अब यहाँ पे देखिए कि queen to B six, queen capture F six की थ्रेट है, लॉन्ग कैसल जो है वाइट इजीली कर सकता है और ब्लैक का किंग जो है सेंटर में ही रहेगा। सो गेम में क्या हुआ कि रुक टू जी वन के बाद एक्चुअली खेला गया नाइट टू एफ फाइव और अब यहाँ से जो है इंटरेस्टिंग नाइट की जर्नी बॉबी फिशर ने स्टार्ट की, knight to D five. So again video को पॉज कीजिए और सोचिए कि नाइट टू डी फाइव की थ्रेट क्या है। आपको क्या लग रहा है कि बॉबी फिशर यहाँ पे क्या करना चाहते हैं, नाइट बी सिक्स या कुछ और? रेडी दोस्तों, यहाँ पे एक्चुअल में थ्रेट है नाइट टू एफ फोर से बिशप ई सेवन आप खेलते हो, right, but then knight to F four और अब एक क्वीन जो है वो ट्रैप है। देखिए क्वीन कहीं पे भी जा नहीं सकती, एक ही स्क्वायर है उसका, क्वीन एच सिक्स, जिसमें हम जो है knight to E six check देंगे और बिशप जो है वो क्वीन को कैप्चर कर देगा। से आप यहाँ पे जो है bishop to H four check देते हो, बट फिर भी जो है सिंपली उधर किंग टू एफ वन, उसके बाद जो है कोई भी चेक नहीं है ब्लैक के पास और क्वीन देना जो है वो ऑलमोस्ट वहाँ पे फोर्स है, राइट। क्वीन क्वीन जो है वो ट्रैप हो चुकी है। सो नाइट टू डी फाइव और ब्लैक ने खेल दिया queen captures on F seven and now bishop to G five check. और यहाँ पे आप जो है बिशप या तो नाइट कुछ भी बीच में नहीं डाल सकते क्योंकि हम उसको नाइट से कैप्चर करेंगे और बिशप जो है क्वीन पे अटैक कर रहा होगा, राइट। और उस पोजीशन में से आप जो है नाइट कैप्चर जब भी बी थ्री खेलोगे, हम वापस से जो है नाइट को मूव करेंगे और डिस्कवर चेक देंगे इस बिशप से। सो वहाँ पे पोजीशन जो है वो वाइट की बेटर हो जाती। सो गेम में जो है किंग टू ई एट खेला गया and now queen to E two check, bishop to E six and now knight to F four और यहाँ पे दोस्तों किंग टू डी सेवन खेला गया और बॉबी फिशर ने जो है वो लॉन्ग कैसल कर लिया। सो वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए इस पोजीशन को, जहाँ पे बॉबी फिशर का किंग जो है कम्प्लीटली सेफ है, ई सिक्स पे जो है दोस्तों ज़बरदस्त वाइट का अटैक है और पोजीशन जो है वो जस्ट वाइट के लिए विनिंग हो चुकी है क्योंकि ब्लैक का किंग काफ़ी वीक है। यहाँ पे आप इवन जो है बिशप कैप्चर बिशप भी नहीं खेल सकते क्योंकि थ्रेट है हमारी नाइट टू ई फाइव और क्वीन जा रही है, मतलब बिशप से मारो बिशप या फिर नाइट से बिशप को मारो, दोनों ही केस में नाइट ई फाइव चेक आ रहा था और क्वीन जा रही थी। सो कैसलिंग शॉर्ट के बाद सॉरी कैसलिंग लॉन्ग के बाद एक्चुअली ब्लैक ने खेला queen to E eight and now Bobby Fischer ने खेला यहाँ पे bishop captures on E six and after knight captures E six उन्होंने जो है क्वीन टू ई फोर खेला। सो ओके नाइट ऑन एफ फाइव पे अटैक है, दूसरी साइड है दोस्तों जस्ट Queen captures on B seven की, और यहाँ पे ब्लैक ने जो है जी सिक्स करके नाइट को सेव किया, बट अब जो है नाइट कैप्चर्स ऑन ई सिक्स और इस पर्टिकुलर पोजीशन में एक्चुअली ब्लैक ने रेजिग्नेशन दे दिया क्योंकि क्वीन जा रही है। से क्वीन कैप्चर्स हम क्वीन कैप्चर्स ऑन ई सिक्स अगर आप खेलते हो then queen captures on B seven check, E file पे जाना फोर्स है एंड देन सिंपली जो है कोई भी रुक वहाँ पे चलेगा और हमें जो है क्वीन मिल जाएगी। स्टॉक भी सजेस्ट कर रहा है कि किंग ई एट के बाद जो है आपको डी वाला रुक जो है ई वन पे लेना चाहिए और वहाँ पे जो है कुछ दस मुँह में चेकमेट हो रही है, बट वो दोस्तों यहाँ पे जो है इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं रखता क्योंकि हम सिंपली उधर रुक ई वन खेलेंगे, विन है, राइट, सिंपली वहाँ पे गेम जस्ट फिनिश हो रही है। सो, दोस्तों कैसी लगी आपको बॉबी फिशर की ये अटैकिंग गेम और आज का वीडियो? आई होप मेरा वीडियो और ये गेम दोनों ही आपको काफ़ी पसंद आए होंगे। पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।